नमस्कार दोस्तों, NIFTY चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज फिर हम आपके लिए लेकर आए हैं कल के लिए NIFTY और bank NIFTY की PREDICTION। आज मार्केट काफ़ी बुरी तरह गिरी, क्यों? क्योंकि bank NIFTY ने भी आज NIFTY का साथ दिया, तो इसलिए bank NIFTY ने NIFTY को और ज़्यादा गिरा दिया। अब सवाल ये उठता है कि NIFTY और bank NIFTY कहाँ से यू टर्न लेगी। उससे पहले हम आपको बता देते हैं दो स्टॉक्स कल के लिए, फिर हम आपको कमेंट्री बताते हैं कि आखिर आजकल मार्केट में चल क्या रहा है। सब त-, सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि एच सी एल टेक, देखिए एच सी एल टेक क्योंकि टेक्नोलॉजी सेक्टर बुरी तरह गिरा, वो क्यों गिरा? क्योंकि जब भी बॉन्ड यील्ड बढ़ती है तो टेक्नोलॉजी पे असर पड़ता है। उधर नैस्डैक गिरा है तो इसलिए नैस्डैक के गिरने की वजह से टेक्नोलॉजी सेक्टर भी गिरा। तो एच सी एल टेक में काफ़ी भारी गिरावट देखने को मिली क्योंकि इसने 50 डैम और 100 डैम को टेक्निकली तोड़ा, जो कल ही तोड़ा हुआ था। तो खैर अगर हम कल वीडियो बनाते तो कल ही देते इसे, अभी भी देर नहीं हुई है। तो 1183 के नीचे नीचे 1183 तक कोई भी जंप आए तो इसे सेल कीजिए। 1211 का आपने स्टॉप लॉस रखना है। एक बात का ध्यान रखना, अगर, अ, ग्यारह सौ चौरासी के ऊपर खुला, 1184 के ऊपर खुला ये एच सी एल टेक, फिर नहीं बेचना, बेचना इसे ग्यारह सौ चौरासी के नीचे नीचे ही है। और stop loss one two double one का रखना है और टारगेट डबल वन थ्री सेवन तक के हमको मिल सकते हैं। अगर double three double one three seven भी टूट गया तो वन जीरो सिक्स वन आने से पहले एक बार यहाँ पे 1107 पे आपने प्रॉफिट बुक करना है। 1107 इसका क्या है? 1107 है इसका 200 एम। अगर 200 एम जैसे ही आया अपना प्रॉफिट बुक करना है, और अगर 200 एम टूट गया तो नेक्स्ट टारगेट जो रहेगा वो रहेगा 1061। वैसे जो कैलकुलेशन यही बताती है, डाटा यही कहता है कि डबल वन जीरो सेवन तक इसे जाना चाहिए। दूसरा जो स्टॉक है वो है पीआई इंडस्ट्री। पीआई इंडस्ट्री ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल 2755, ये देखिए हम आपको बताते हैं, ये देखिए ये कौन सा दिन है, 8 जून 2021, और ये आ गई है फरवरी। 2755 से बार बार ये सपोर्ट लेता रहा है और अब इसने ये वाला लेवल जो तोड़ा है तो इसमें नीचे की ओर डाउन साइड ब्रेकआउट आया है। तो सी-, 2688 तक कोई भी उछाल आए तो सेल कीजिए, स्टॉप लॉस 2755 रहेगा और टारगेट 2623 के आपको मिल सकते हैं। तो ये थे दो स्टॉक कल के लिए। अब हम आते हैं कि आखिर पूरे वर्ल्ड में चल क्या रहा है। देखिए इस टाइम पूरे वर्ल्ड में एक ही प्रेशर है, वो है फेड की मीटिंग। फेड की मीटिंग इसी महीने है और ये लग रहा है कि जिस हिसाब से बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है उस हिसाब से ये लग रहा है कि जल्दी ही इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे। तो वो उस इंटरेस्ट रेट के प्रेशर के तहत ये भारी गिरावट आई है। और इस टाइम अगर आप ये देखें डाउ को, डाउ फ्यूचर को, तो आप देखेंगे कि ये प्लस में है। ये प्लस में क्यों है? 107 पॉइंट ऊपर है। वो इसलिए कि जब भी कभी भारी गिरावट आती है तो उसमें शॉर्ट कवरिंग आती है। तो ये एक शॉर्ट कवरिंग भी है और दूसरा ये 200 डेमा पे भी है। ये देखिए डाउ का 200 डेमा है 35018, तो एग्जैक्टली 35018 से इसने सपोर्ट ली है और इसलिए इसमें रिकवरी है। मतलब सभी मार्केट इस टाइम टेक्निकली चल रही है, तो हमारी मार्केट भी अब टेक्निकली चल रही है। अगर कोई हमसे पूछे कि गिरावट क्यों आ रही है तो कारण ये है कि इसके टेक्निकल टर्म्स टूटे हैं। टेक्निकल टर्म्स कैसे थे? जैसे bank nifty का अठतीस हज़ार, जो आपने मेरे मुंह से सुना ही होगा कि अठतीस हज़ार टूट गया तो गलत है, अठतीस हज़ार टूट गया तो गलत है, तो अठतीस हज़ार टूट गया तो वही हुआ। सैंतीस आठ सौ के नीचे मैं शुरू से कहता रहा हूँ कि पुट ले लेना, पुट ले लेना, तो वही हुआ। सैंतीस आठ सौ के नीचे काफ़ी बड़ी गिरावट आई, सैंतीस छः सौ पचास। ये शुक्र है कि नीचे जो bank nifty का हंड्रेड एम है थ्री सेवन फाइव फोर सेवन तक आ चुका है, पैंतीस सात सौ पचास तक, सैंतीस पाँच सौ पचास तक। तो सैंतीस पाँच सौ पचास के आसपास ही इसमें पहले ही शॉर्ट कवरिंग आ गई और लोगों ने अपने शॉर्ट कवर कर लिए। तो इसलिए यही कारण है कि bank nifty में भारी गिरावट आई, क्योंकि उसके टेक्निकल टर्म्स टूटी हैं, टेक्निकल लेवल्स टूटे हैं। अठतीस हज़ार टूटा, फिर सैंतीस आठ सौ टूट गया। दो चीज़ें टूटने के कारण इसमें भारी एक पैनिक क्रिएट हो गया, जिसने NIFTY को भी खींच के ले आया नीचे। तो यही कारण है तो इसके टूटने का। अब सवाल ये उठता है कि ये यू टर्न कहाँ से लेगी? देखिए यू टर्न तो इसने मेरे हिसाब से आज ही ले लिया है। क्यों? क्योंकि जो ये जो हंड्रेड एम है सैंतीस पाँच सौ पचास, ये एक बड़ी सपोर्ट का काम करेगा। जब तक ये हंड्रेड एम के ऊपर है तो ये हंड्रेड एम से सपोर्ट लेता रहेगा bank nifty. तो अभी भी आपके पास अगर मान लीजिए सैंतीस चार सौ अस्सी, सैंतीस पाँच सौ पचास तक कोई भी डिप आता है तो आप bank nifty की कॉल बाय कर सकते हैं सैंतीस चार सौ की। स्टॉप लॉस आपने सैंतीस तीन सौ का रखना है, ये ध्यान रखिए। सैंतीस चार सौ अस्सी से फिर से सुन लीजिए, सैंतीस पाँच सौ पचास तक कोई भी डिप आए बाय कीजिए, स्टॉप लॉस सैंतीस तीन सौ का रखना है। अगर बाई चांस सैंतीस सैंतीस तीन सौ टूट जाए तो आपने कॉल में से निकलना है, फिर आपने पुट लेनी है सैंतीस पाँच सौ की, स्टॉप लॉस सैंतीस पाँच सौ पचास का रखना है और नीचे जो टारगेट रहेगा वो रहेगा आपका ट्वेंटी डेमा। तो याद रहे कि ट्वेंटी डेमा भी नीचे एक राइजिंग ट्वेंटी डेमा आ रहा है three seven zero double seven पे, मतलब सैंतीस एक सौ पे ट्वेंटी डेमा खड़ा है, फिफ्टी डेमा छत्तीस आठ सौ चौहत्तर पर खड़ा है। मतलब एक ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन भी कहा जा सकता है। सैंतीस हज़ार भी है जो टेक्निकल लेवल इसका यहीं पे है, छत्तीस नौ सौ नब्बे भी यहीं पे है, fifty DEMA three seven zero double seven, fifty DEMA three six eight one four, मतलब ये सारा कुछ यहाँ पे इकट्ठा हो चुका है। छत्तीस आठ सौ से लेकर सैंतीस एक सौ, छत्तीस आठ सौ से लेकर सैंतीस एक सौ के बीच एक बहुत बड़ी सपोर्ट है। हम पहले भी यहाँ इस सपोर्ट का आ, हम यूज़ करते रहे हैं और इस सपोर्ट पर हमने बाय करके काफ़ी कमा भी चुके हैं। अब फिर से अगर छत्तीस आठ सौ से सैंतीस हज़ार पर आती है तो यहाँ से तो आप ये कह लीजिए कि पाँच सौ सात सौ परसेंट पक्का है कि यहाँ से यू टर्न लेना ही लेना है इसने, वरना इसे पहले हंड्रेड एम से यू टर्न लेना चाहिए डाटा के अकॉर्डिंग। तो अगर ये आज ही, वैसे तो ये जो इसकी गिरावट आई है वो आई है सैंतीस छः सौ से, सैंतीस पाँच सौ पचास अभी टच नहीं हुआ है। अगर टच भी हो जाता तो हम ये कह देते हैं कि हंड्रेड एम से सपोर्ट ले ली, थोड़ा सा उससे पहले ही इसने सपोर्ट ले ली, तो ये भी शो करता है कि थोड़ा अग्रेसिव है ट्रेडर, वो इस तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता और बड़ी जल्दी शॉर्ट रिकवर हो गए। मतलब इंटरनली शॉर्ट रिकवर होने चाहिए थे, नहीं हुए, और जो बाद में अगर हंड्रेड एम आते आते फटाफट लोगों ने शॉर्ट रिकवर कर लिए, तो तभी आप देखेंगे एक लंबी शेडो आपको दिखाई दे रही होगी। तो अब ये है, अगर तो खुले फ्लैट तो डिप का वेट करना है सैंतीस चार सौ अस्सी से सैंतीस पाँच सौ पचास तक। अगर ये सैंतीस तीन सौ तोड़ दे, पुट लीजिए सैंतीस पाँच सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ, सैंतीस एक सौ पे अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए। सैंतीस एक सौ आए फिर से कॉल बाय कीजिए छत्तीस आठ सौ के स्टॉप लॉस के साथ, फिर वापस आपको ये सारा कुछ मिलेगा three seven three double zero, three seven four eight double zero तक के टारगेट, हंड्रेड एम तक फिर से वापस चले जाएगी bank NIFTY. अगर मान लीजिए गैप अप खुलता है तो गैप अप खुलने में अगर ये अठतीस एक सौ के ऊपर जाए तब एक बुल रैली, बुल रैली फिर से स्टार्ट हो जाएगी, जो आएगी अठतीस एक सौ के ऊपर। अठतीस एक सौ के ऊपर आते ही इसमें आपने अठतीस हज़ार की कॉल बाय करनी है, सैंतीस आठ सौ का फिर वहीं जोन शुरू हो जाएगा कि सैंतीस आठ सौ के स्टॉप लॉस के साथ अठतीस एक सौ की कॉल या अठतीस हज़ार की कॉल बाय कीजिए, और फिर ऊपर आपको वापस three eight double two six, three eight three eight three, three eight four double three और थ्री एट सेवन टू थ्री वगैरह आपको सारा कुछ मिल जाएगा। मतलब मार्केट यहीं से यू टर्न होनी चाहिए थी, आज ही मेरे हिसाब से यू टर्न हो चुकी है। अगर कल बाई चांस फ्लैट खुल भी जाती है तो फिर से ये यहीं से यू टर्न लेगी। अगर यहाँ से ना लिया तो 20 डेमा और 50 डेमा के इस एरिए से 700-800 परसेंट पक्का है कि यहाँ से यू टर्न ज़रूर लेगी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी दो डेमा और सपोर्ट भी है, टेक्निकल सपोर्ट भी सैंतीस हज़ार की। तो ये था bank NIFTY. अब हम आते हैं NIFTY पर। इंडिया विक्स गिरी है तो ये बुल्स के फेवर में है। और उसके बाद अगर हम ओपन इंटरेस्ट देखें और पीसीआर देखें, ये बताएगा कि वाकई काफ़ी कम है, 0.54, 0.37। तो इससे पता चलता है ये भी बुल्स के फेवर में है। पर ऑप्शन चेन देखिए काफ़ी बिखरी हुई है, ऑप्शन चेन कुछ क्लियर नहीं कर रही। क्यों? क्योंकि जो पुट राइटर है वो यहाँ तो सत्रह पाँच सौ पर है, यहाँ फिर सीधा अठारह हज़ार पर है पुट राइटर, कॉल राइटर भी अठारह हज़ार पर है और सत्रह आठ सौ पर भी कॉल राइटर है। सत्रह आठ सौ पर कॉल राइटर पुट राइटर से ज़्यादा है। तो इस तरह से मतलब कि कहीं एक जगह पर एक ज़ोरदार कन्विक्शन नहीं नज़र आ रही। अगर कन्विक्शन कहीं नज़र आ रही है तो कॉल राइटर ज़रूर अठारह हज़ार पर बड़ा स्ट्रांगली खड़ा है, मतलब वो कह रहा है कि अठारह हज़ार नहीं क्रॉस होगा। तो अभी हम आते हैं NIFTY पर कि NIFTY में आपने क्या करना है। देखिए bank NIFTY की तरह NIFTY भी डैमा के जाल में आ चुकी है पूरी तरह से। यही कारण है कि ये जो एरिया है, एक नोट कर लीजिए, सत्रह छः सौ तैंतीस जो सवा तीन तीन बजे के आसपास आई थी NIFTY, और सत्रह सात सौ पैंतालीस ये है ट्वेंटी डेमा, सत्रह छः सौ तैंतीस तैंतीस है ये तकरीबन हंड्रेड एमा, सत्रह छः सौ तीस से सत्रह सात सौ पचास ये ऐसे एरिया है जो एक नो ट्रेड जोन है। इसके बीच में तो आपको कुछ ट्रेड करना ही नहीं चाहिए क्योंकि काफ़ी टाइट एरिया है। यहाँ से एक मिनट में रिवर्सल भी आपने देखा है और लंबी शेडो भी देखी है। तो इसमें तो आप अपना अगर कोई कॉल भी लेंगे तो आप गवा दोगे, पुट भी लेंगे तो आप पैसे गवा देंगे, क्योंकि एक मिनट सेकंड में सारा कुछ हो जाएगा इसमें। अब आता है कि बेसिकली कहाँ पे स्ट्रेटजी हमें देखना चाहिए। इसमें भी मैं NIFTY में कहूँगा कि आज देखिए यहाँ पे ट्वेंटी डेमा था, नीचे हंड्रेड डेमा था, इसने फिर से लंबी शेडो बनाई और इसने यू टर्न ले लिया है। और मैं एक चीज़ और बता दूँ जो साफ साफ आपको समझ भी आ जाए। मान लीजिए यहाँ पे NIFTY खुलती है सत्रह सात सौ चालीस के नीचे नीचे, तो आपने कुछ नहीं करना, या तो वेट कीजिए गिरावट का, सत्रह छः सौ के आसपास आए, सत्रह पाँच सौ अस्सी, सत्रह छः सौ, सत्रह सात सौ, ये सत्रह छः सौ तीस के आसपास आए, हंड्रेड एम के आसपास आए, दोनों तरफ हंड्रेड एम आ रहा है NIFTY और bank NIFTY का, तो इकट्ठे ही आएगा। तो यहाँ पे आपको सपोर्ट मिलेगी एक, आप यहाँ सत्रह छः सौ की कॉल बाय कीजिए सत्रह पाँच सौ अस्सी के स्टॉप लॉस के साथ।
और नीचे भी एक चीज़ बता दूं, नीचे भी 50 डेमा खड़ा है, इसका भी जो है सत्रह तकरीबन सत्रह पाँच सौ पर, सत्रह पाँच सौ पर। अगर सत्रह पाँच सौ अस्सी टूटे पुट ले सकते हैं सत्रह छः सौ की, स्टॉप लॉस सत्रह छः सौ पैंतीस का लगाइए, तो ये हंड्रेड एमा का, और नीचे टारगेट आपको सत्रह पाँच सौ मिल जाएगा। पर वो पॉसिबल नहीं है। सबसे पहले तो पॉसिबल ये है कि ये अगर मान लीजिए कल सत्रह सात सौ पचास के ऊपर खुलती है, ट्वेंटी डेमा के ऊपर भी यहाँ खुले, तब भी आपको ये है कि ये यहाँ पे अगर कॉल लेंगे भी तो रिस्की रहेगी। क्यों? क्योंकि सत्रह नौ सौ पर कॉल राइटर काफ़ी ज़्यादा है, सत्रह नौ सौ अठारह हज़ार पर कॉल राइटर इतना है कि वो यहीं से इस मार्केट पर प्रेशर डालेगा और इसे नीचे धकेलने की कोशिश करेगा। वो कोशिश करेगा कि ट्वेंटी डेमा टूट जाए। तो इसलिए आपने इस संघर्ष में नहीं फंसना। असली जो बाइंग आएगी, जिसे हम कहते हैं कि हाँ अब ये बाइंग सेफ है जहाँ पे, वो आएगी थोड़ी सी सत्रह नौ सौ के ऊपर। वो क्यों आएगी? कारण ये है कि सत्रह आठ सौ अस्सी, सत्रह आठ सौ नब्बे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जो आपको याद होगा कि जब मैंने परसों वीडियो बनाई थी तब मैंने आपको कहा था कि मार्केट सत्रह आठ सौ नब्बे तक जाएगी, और वो गई भी वहाँ पे, और वहाँ पे उसने क्लोजिंग भी दी। पर अब फिर से अगर सत्रह आठ सौ नब्बे के ऊपर आती है, क्योंकि यहाँ पर इसने बार बार सपोर्ट ली हुई है, पिछले सारी हिस्टोरिकल चार्ट अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि सत्रह नौ सौ पर इसने बार बार सपोर्ट ली है, चाहे अठारह हज़ार पर कॉल राइटर ज़्यादा है। कॉल राइटर अगर प्रेशर डालेगा तो ट्वेंटी डैमा पर ही प्रेशर डालेगा, वो कोशिश करेगा कि ट्वेंटी डैमा टूट जाए। अगर ट्वेंटी डैमा नहीं टूटा और मार्केट यहाँ से रिवर्स होगी सत्रह नौ सौ के ऊपर, तो अठारह हज़ार वाला कॉल राइटर वीक पड़ जाएगा, वो फिर अपनी जगह छोड़ देगा। सत्रह नौ सौ के ऊपर अगर आती है मार्केट तो ये ध्यान रखें, तो आपने यहाँ पर सत्रह नौ सौ के ऊपर बाय करना है सत्रह आठ सौ अस्सी के स्टॉप लॉस के साथ, और टारगेट आपका होना चाहिए सत्रह नौ सौ पैंसठ, सत्रह नौ सौ पचासी, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि वहाँ पे आगे आखिर चाहे कॉल राइटर भाग जाएगा पर फिर भी उसे वो इसको रोकने की कोशिश, लास्ट कोशिश ज़रूर करेगा। तो आपने सत्रह नौ सौ पैंसठ, सत्रह नौ सौ पचासी तक ही कॉल बाय करनी है, अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। उसके बाद चुपचाप देखिए कि क्या होता है। अठारह जीरो सत्तर के ऊपर जैसे ही NIFTY आएगी तो एक बड़ी शॉर्ट कवरिंग आ जाएगी, जो इसे one eight one four zero, one eight two one two, one eight two nine four, one eight three six five तक फिर वापस ले जाएगी। मतलब आपको वापस अठारह तीन सौ पचास भी देखते ही देखते मिल जाएगा अगर अठारह जीरो सत्तर किसी तरह NIFTY क्रॉस कर जाए। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे क्या है।
यहाँ पे खुल जाए कुछ नहीं करना, इस एरिया में खुल जाए कुछ नहीं करना। अगर सत्रह पाँच सौ अस्सी तोड़ जाए तो पुट ले लेनी है, और अगर फ्लैट खुले तो देखिए सत्रह नौ सौ से ऊपर आए फिर थोड़ी सी रिकवरी आएगी, सत्रह नौ सौ पैंसठ, सत्रह नौ सौ पचासी तक। फिर उसके बाद अठारह हज़ार का कॉल राइटर अपना जोर दिखाएगा, फिर one eight zero seven zero के ऊपर आए फिर आपको एक अच्छा ब्रेकआउट और फिर आसानी से आपको अठारह तीन सौ पचास मिल जाएगा। तो ये है कहानी सारी NIFTY की। तो जो जिन्होंने अभी अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है वहाँ से भी आप, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डीमैट अकाउंट के लिंक दिए हैं, वहाँ पर क्लिक कीजिए, अपना डीमैट अकाउंट खोलिए। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।